पुत्र बीजक बीज दवा पर उठे विवाद पर सफाई देने के लिए Baba Ramdev सामने आए। Ramdev ने कहा कि उन्हें बदनाम करने की साजिश रची जा रही है। साथ ही Ramdev ने जे डी यू सांसद K C Tyagi पर देश को गुमराह करने का आरोप भी लगाया और माफी मांगने को कहा। साथ ही Ramdev ने कहा कि दवा बेचने के लिए पतंजलि योगपीठ के पास बाकायदा लाइसेंस है और दवा का लिंग निर्धारण से कोई लेना देना नहीं है।
K C Tyagi जी के घर की बही में लिखी होगी वो बता रहे हैं। ये सब बातें मैंने कहा बेहुदी बातें। में रहते हैं, कंप्यूटर के सामने बैठे रहते हैं, इंटरनेट के सामने बैठे रहते हैं, सब लोग बेकार हो रखे। कपालभाति करेंगे तो सेक्सुअल डिसऑर्डर नहीं होंगे, इधर उधर की दवाइयां नहीं खानी पड़ेगी, और यदि ये अगला कर ले तो और ही कल्याण हो जाए। अब लोग जो है सिक्स पैक बनाने में लगे, बाबा का सिंगल पैक है और जो है सिक्स पैक वाला कोई भी एक्स्ट्रा करके बाबा के साथ रेसलिंग भी कर सकता है। योग में बहुत ताकत है। अब मैं योग की महिमा बताता हूं, उसमें भी लोगों को परेशान। बोल बाबा तो जो है लोगों को सेक्स पावर बढ़ाने के लिए योग सिखा रहा है। अरे हम सेक्स पावर बढ़ाने के लिए नहीं बता रहे, हम तो ये बता रहे भाई योग से दोनों काम होते हैं, सेक्सुअल डिसऑर्डर भी दूर होते हैं और सेक्सुअल डिजायर्स के ऊपर भी कंट्रोल आता है। अब ऐसी बातों को भी कोई पता नहीं कैसे कैसे प्रेजेंट करने में लगा रहता है। भाई हमारा काम है योग, आयुर्वेद और स्वदेशी का प्रचार करना, वैदिक संस्कृति का प्रचार करना। भाई इसमें विरोध तो होंगे, अवरोध तो आएंगे, उनको भी जितना जरूरी होगा उतना बीच बीच में आकर के यहाँ बताते रहेंगे। हमने सोचा था कि शायद सत्ता परिवर्तन के बाद हमको ज्यादा विवादों में लोग नहीं घेरेंगे, लेकिन भाई कोई हमें छेड़ेगा तो फिर उसको छोड़ेंगे नहीं, ये हमने भी तय कर लिया है। हम बहुत दिन हो गए थे, दो महीने हो गए, हम बोल ही नहीं रहे थे। अच्छा, ये दिल्ली के अलावा कहीं बोलो तो सुनते भी नहीं। मैंने हरियाणा में पूरा बता दिया था, ये जो बात बताई है सारी, मेरी बात को उठाई ही नहीं। देखो आप लोगों से भी शिकायत है, मैं जहां भी बोलूं मेरी सुन लिया तो करो कम से कम इतनी तो कृपया करो। चाहे चाहे हरिद्वार में बोलूं, चाहे देश में कहीं भी बोलूं, लेकिन क्या करें, ये दिल्ली की महिमा भी अलग ही बात है। जब तक दिल पर नहीं लगती दिल्ली में, तब तक जो है बात देश में फैलती नहीं है। तो आप सबको बहुत बहुत प्रणाम, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब दोनों हाथों से क्या क्या पकड़वाओगे अब?
क्या हो तो गई।
तो पुत्र बीजक पुत्र जीवक बीज दवा पर उठे विवाद पर सफाई देने के लिए Baba Ramdev सामने आए। रामदेव ने कहा कि उन्हें बदनाम करने की साजिश रची जा रही है। साथ ही रामदेव ने जेडीयू सांसद K C Tyagi पर देश को गुमराह करने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि K C Tyagi को देश से माफी मांगनी चाहिए क्योंकि उन्होंने भ्रांति फैलाई है। साथ ही रामदेव ने कहा कि दवा बेचने के लिए पतंजलि योगपीठ के पास बाकायदा लाइसेंस है और दवा का लिंग निर्धारण से कोई लेना देना नहीं है।
अब मैं योग की महिमा बताता हूं, उसमें भी लोगों को परेशान। बोल बाबा तो जो है लोगों को सेक्स पावर बढ़ाने के लिए योग सिखा रहे हैं। अरे हम सेक्स पावर बढ़ाने के लिए नहीं बता रहे, हम तो ये बता रहे भाई योग से दोनों काम होते हैं, सेक्सुअल डिसऑर्डर भी दूर होते हैं और सेक्सुअल डिजायर्स के ऊपर भी कंट्रोल आता है। अब ऐसी बातों को भी कोई पता नहीं कैसे कैसे प्रेजेंट करने में लगा रहता है। भाई हमारा काम है योग, आयुर्वेद और स्वदेशी का प्रचार करना, वैदिक संस्कृति का प्रचार करना। भाई इसमें विरोध तो होंगे, अवरोध तो आएंगे, उनको भी जितना जरूरी होगा उतना बीच बीच में आकर के यहाँ बताते रहेंगे। हमने सोचा था कि शायद सत्ता परिवर्तन के बाद हमको ज्यादा विवादों में लोग नहीं घेरेंगे, लेकिन भाई कोई हमें छेड़ेगा तो फिर उसको छोड़ेंगे नहीं, ये हमने भी तय कर लिया है। हम बहुत दिन हो गए थे, दो महीने हो गए हम बोल ही नहीं रहे थे। अच्छा, ये दिल्ली के अलावा कहीं बोलो तो सुनते भी नहीं। मैंने हरियाणा में पूरा बता दिया था, ये जो बात बताई है सारी, मेरी बात को उठाई ही नहीं। देखो आप लोगों से भी शिकायत है, मैं जहां भी बोलूं मेरी संदेह तो करो कम से कम इतनी तो करो। चाहे चाहे हरिद्वार में बोलूं, चाहे देश में कहीं भी बोलूं, लेकिन क्या करें, ये दिल्ली की महिमा भी अलग ही बात है। जब तक दिल पर नहीं लगती दिल्ली में, तब तक जो है बात देश में फैलती नहीं है। तो आप सबको बहुत बहुत प्रणाम, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब दोनों हाथों से क्या क्या पकड़वाओगे आप? क्या हो तो गई। ये राष्ट्रीय अपराध है।
तो स्वामी रामदेव ने कहा कि पुत्र जीवक बीज दवा का लाइसेंस है और लाइसेंस पर ही ये दवा बनती है, इसलिए इस बारे में जो भ्रांति फैलाई जा रही है इसके नाम को लेकर वो बिल्कुल गलत है।
मानना था कि हरियाणा सरकार को उनको ब्रांड एम्बेसडर नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि वो एक ऐसे उत्पाद का प्रचार प्रसार में लगे हुए हैं जिसका नाम है पुत्र जीवक बीज, इसमें मेल भी पैदा होगा, इसकी स्मेल आती है।
हम्म Tyagi जी, इसी बात पर आज स्वामी रामदेव ने, बाबा रामदेव ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा है कि इसका औषधीय नेम, बोटेनिकल नेम उसका यही है इस दवा का, पुत्र जीवक बीज। इसका पुत्र प्राप्ति से कोई लेना देना नहीं है। और उन्होंने कहा है कि आपको अब माफी मांगनी चाहिए इस बात पर।
इसमें इसमें जो जो दुर्गंध आती है वो पुत्र पैदा होने की आती है। वो अपने प्रोडक्ट्स का कंटेंट वही आता है, लेकिन बाहर उसका नाम बदल दो, मुझे कोई ऐतराज नहीं है। वो इसका संतान जीवक बीज रख दो, पुत्री जीवक बीज रख दो, मेरा विरोध समाप्त हो जाएगा। लेकिन जब तक ये मेल बेबी पैदा करने वाला प्रोडक्ट रहेगा, मैं इसका विरोध करता रहूंगा।
वो यही कह रहे हैं कि ये ऐसा नहीं है कि मेल चाइल्ड के लिए है, लिंग निर्धारण का इसका लेना देना नहीं है।
नहीं, मैं आपसे भी निवेदन करना चाहता हूँ, ये जो शब्द है पुत्र जीवक बीज, आप क्या इसमें स्मेल करते हो?
बोटेनिकल नाम है इसका पुत्र जीवा रोक्स बर्धी।
देश पहले ही डिस्प्रोपोर्शनेट सेक्स से गुजर रहा है और हरियाणा में तो इतनी संख्या कम हो गई है कि वहां के एक मंत्री ने कहा चुनाव में कि हम बिहार से तुम्हें महिलाएं ला करके देंगे। इसकी तरफ श्री नरेंद्र मोदी ने इशारा कर,
Tyagi जी, इस वक्त जो ये आपने संसद में जो बात कही थी और जिस पर स्वामी रामदेव ने सफाई दी है उसकी हम बात कर रहे हैं। आप मेरी बात पहले सुन लीजिए। इस दवा का जो आप जो दवा है पुत्र जीवक बीज, इसका बोटेनिकल नेम पुत्र जीवा रोक्स बर्धी, ये इसका बोटेनिकल नेम है उनका कहना है, और इसी पर आधारित इस दवा का नाम है। और इस दवा में कहीं नहीं लिखा हुआ है कि ये पुत्र प्राप्ति के लिए है। उन्होंने कहा कि ये सिर्फ आ, उन लोगों के लिए है जिनको बच्चे नहीं होते।
ये भी गलत पाया गया है। नंबर दो, पहले पहले का मेरा ये कहना है कि वो दवा के ऊपर संतान जीवक बीज लिखे, मेरा विरोध कम हो जाएगा। दूसरा ये है फर्टिलिटी को लेकर के और सेक्सुअल एक्साइटमेंट को लेकर के वियाग्रा टाइप दवाई है, ऐसा उनके विज्ञापन है। और हरिद्वार के अंदर इस बात को लेकर के भी मुकदमा दर्ज हुआ है कि ये दोनों बातें गलत पाई गई हैं।
जी
इंडियन मेडिकल काउंसिल के चेयरमैन के के अग्रवाल ने कहा है कि इनके विरुद्ध आपराधिक मामला दर्ज होना चाहिए। ना ये फर्टिलिटी में काम आई है, ना ये वियाग्रा के
Tyagi साहब, लेकिन बाबा रामदेव कह रहे हैं कि ये दवा जो बना रहे हैं इसका लाइसेंस है और उसी आधार पर ये दवा बनती है। दूसरी बात उन्होंने कहा कि आप प्रधानमंत्री मोदी पर निशाना सीधे नहीं साध पा रहे हैं, इसलिए आप उनके जरिए उनको निशाना बना रहे हैं, रामदेव के जरिए मोदी को निशाना बना रहे हैं।
प्रधानमंत्री पर किसानों की फसल के दाम ना देने का, भूमि अधिग्रहण करने का हम सीधा सीधा निशाना साध रहे हैं। लेकिन इस मामले में हम प्रधानमंत्री की सराहना कर रहे हैं कि उन्होंने लिंग अनुपात को कम करने के लिए पानीपत से अच्छा कैंपेन शुरू किया था, जो गलत आदमी के हाथ में चला गया।
जी अच्छा, रा, रामदेव ने कहा है कि ये पैकिंग जब खत्म हो जाएगी, जब नई पैकिंग आएगी तो उसमें कि वो लाइन डलवा देंगे कि इस दवा का पुत्र प्राप्ति या पुत्री प्राप्ति से कोई लेना देना नहीं है। आप संतुष्ट हैं अगर ये लाइन इस पैकेट में पड़ जाती है तो लिख जाता है ये नीचे इस दवा के नाम के?
ये बाबा रामदेव के कुत्सित प्रचार की हार होगी और हमारे विचारों की जीत होगी और मैं इसका स्वागत करूंगा।
चलिए, अगर ये लिख जाता, आप कह रहे हैं कि इस दवा का पुत्र या पुत्री प्राप्ति से कोई लेना देना नहीं, तो आप संतुष्ट होंगे, भले इस दवा का नाम पुत्र जीवक बीज दवा रहे।
मैं आपसे फिर वही दोहराना चाहता हूँ, इसका संतान जीवक बीज रख दीजिए, मुझे कोई ऐतराज नहीं है। जब तक पुत्र जीवक बीज रहेगा मैं इसका विरोध करता रहूंगा।
चलिए, लेकिन अगर एक लाइन नीचे पड़ जाती कि इसका पुत्र या पुत्री प्राप्ति से लेना देना नहीं, तो आप इससे भी संतुष्ट हैं। त्यागी साहब का बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। लेकिन स्वामी रामदेव ने सफाई दी, उन्होंने कहा कि ये इसका बॉटनिकल नेम है, इसलिए इसको इस तरह से ना देखा जाए कि पुत्र प्राप्ति के लिए ये दवा है या उसमें कारगर होती है।